हेलो स्टुडेंट्स इस्टिमेशन की सेकेंड क्लास में आपका स्वागत है जैसा कि हमने फर्स्ट वीडियो में बताया भी था कि कोई भी कारे हम लोग एक यूनिट में करते हैं जिससे कि उसका मेजरमेंट करना इजी हो जिससे कि आगे पेमेंट भी हो उसी पे टो यहां पेमने कुछ work के unit मत दिखा दिखा है है यह यूनिट आफ मेजरमेंट फार वारियर आईटम आफ वर्क धिक द यैट मेजमेंट फारव यहींस आइटम आफ वर्क एक दरफ हमने column बनायी आईटम का आप एक तरफ बनाय यूनिट आफ मेजरमेंट का देखे जैसे इसमें है अर्थ वर्क, अर्थ वर्क की जो केलकुलेशन होती हो, क्यूबिक मीटर में होती है, ठीक है, क्यूबिक मीटर में, अर्थ वर्क में जैसे क्या आएगा, कटिंग, फिलिंग, फांडेशन की कटिंग होती है, मिट्टी उसमें निकाली जाती है, तो की भराई भी होती है तो मिट्टी की भराई को हम लोग बोलते हैं फिलिंग तो कटिंग हो या फिलिंग हो और क्यूबिक मीटर में आएगा उसके बात यह तो रही फाउंडेशन की बात अगर कहीं भी वर्क है आपकी मिट्टी का जैसे आपका फाउंडेशन बन गया में उसकी calculation होगी ठीक घंड में cubic में ही उसका calculation होगा अब आती है बाद sand filling की जहां पे sand filling करना हो या sand purchase करना हो या quantity निकालनी हो तो sand filling के भी cubic meter में उसका भी घंड में होता है calculation जैसे आपका foundation बनाना है तो foundation के बाद उसमें टाइउटाई करते हैं सेंड डाल के स्टून डस्ट डाल करके तो वो सारी केलकुलेशन क्यूबिक मेटर में होती है फिर आते हैं lime concrete एक बात ध्यान में रखे लिए concrete के जितने भी वर्क होते हैं वो भी क्यूबिक मेटर नहीं घन मेटर में होते हैं ठीक है चाहे lime concrete हो चाहे cement concrete हो चाहे RCC हो reinforcement concrete ठीक तो RCC में देखिए RCC में cement concrete भी है और reinforcement भी है तो reinforcement का अलग calculation होगा और CC का अलग calculation होगा इसमें कि जो aggregate मिलावा है ठीक उसका तो हम लोग करेंगे क्यूबिक मेटर में और जो RCC reinforcement होगा इसका किया जाएगा quintal में ठीक है फिर आपके पास आता है work DPC तो DPC का होता है स्क्वाइर मेटर में damp proof concrete होती है इसे नमी को रोखने के लिए सिलन को रोखने के लिए इसका calculation स्क्वाइर मेटर में होता है इसका स्क्वाइर में होता है क्योंकि width इसकी width और length के according होता है और इसकी thickness होती हो specified होती है तो इसका जो पैसा payment होता हो specified thickness के लिए होता है ठीक जैसे आपका यह plint हो गया यह foundation है तो foundation को उपर यह जो यह मोटाई होगी यह DPC की पहले से specified होती है लगभग में 10 mm से 12 mm तक की ठीक ना 2 cm मानके चलते हैं कभी-कभी 2,5 cm तो यह आपका specified हो गया thickness बाकि जो length होगी और width होगी इसके अनुस्वार length और width के लिए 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 स्क्वाइर में आ जाता है DPC तो DPC का calculation यह payment जो भी होगा वह स्क्वाइर में होगा next आता है अपका brick work brick work जो भी होगी वो cubic meter में होते हैं घन-meter में होते हैं लंबाए चोड़ाई और उचाई measurement का लिए ता है brick work का और आपको पता भी होना चाहिए कि एक घन-meter में यह cubic meter में कितने brick आते हैं एक 460 से लगभग में 500 अब देखिए variation करता है 460 से 500 में इसलिए brick के size की उपर ठीक है ऐसे 20 by 10 by 10 का लेंगे 20 by 10 by 10 का लेंगे तो यह 500 आएगा ठीक है 20 by 10 by 10 का लेंगे तो 500 brick आएगा एक घन-meter में एक मीटर उचा एक मीटर चवड़ा एक मीटर लंबा ऐसे में अगर ब्रीक को रखा जाए तो 500 ब्रीक आएगे ठीक है अंडेट ब्रीक्स स्टेंडर साइज 20 by 10 by 10 की बात कर रहा हूं मैं अगर वहीं साइज अपका जिस्ते यूपी में है 19 by 9 by 9 या जो वरियेशन है तो चार्सो साट से लेवर 500 तक का वरियेशन आ जाता है तो ब्रीक वर के कल्कुलेशन होंगे किसमें क्यूबिक मीटर में अब रतिया बात पार्टिशन वाल की तो पार्टिशन वाल क्या होता है एक हाफ ब्रीक का दिवाल बनता है अधेट का क्या वह भी जो चोड़ाई होता न उसकी एक वार्डिंग तो इसका हम लोग वह इस्पेसिफाइड हो जाता है कि उसका ठीकने से तना ही है तो इसका स्क्वायर में क्यल्कुलेशन कर लेता ह यह जो partition wall है एक यह लोड बेरिंग वाल नहीं होती है नान लोड बेरिंग वाल होती है इस पर भार कोई नहीं आता कि छेतर को divide करने के लिए partition wall लगा जाता है तो इसका calculation स्क्वार मीटर में कर देता है क्योंकि इसकी thickness कम हो जाती है फिर आता है stone work यह भी stone work भी cubic meter में होता है stone work देखे जैसे आपका foundation बनता है तो वहां पर stone work होता है foundation में किनारे किनारे मिट्टी को रोकने के लिए या फिर उसके उपर प्लिंथ डालने के लिए stone work किया जाता है ठीक है stone work और भी छटों में भी हो जाता है कभी कभी sunset के लिए भी हो जाता है और arches बराने के लिए काम भी आता है ठीक है तो आपका यह stone work क्यूबिक मेटर में इसका भी घन मीटर में calculation होती है अब आता है आपका woodwork अब आपको बताता है woodwork अन्य लकड़ी के कारे होते हैं जो बिल्डिंग्स में जनरली लकड़ी के कारे जो होते हैं डोर बनाना विंडो बनाना अब डोर विंडो में दो पार्ट होते हैं एक आपका फ्रेम बनाना अन्य चौखट जी से बोलते हैं तो उसका calculation डोर विंडो के फ्रेम का हो calculation होती है cubic meter में घंड meter में और जो panel होते हैं frame के बीच में जो panel होते हैं जो इनकी ठीकने लगभग में डेड़ से 2 mm 3 mm तक होती है उसका जो calculation करते हैं हम लोग स्क्वाइर meter में करते हैं work meter में लेकिन frame जो हते हैं door window का क्यूबीक में करेंगे इसिलीवर्क वहें ऐरा ला है फिरो ऑसील वर्क है है रिवंस्ट कहँप सीलीबर कासaking क्युंट म में होता है कि गड़ना केल्कुलेश्ट कुंटल में करेंगे हम लोग चाहे जिसे आपका स्टील वर्क यह वह वह ब्रिश्ट में भी और उसके बाद रेलिंग का भी जो वर्क हो गया में होरा है ठेक तो कुंटल में होगा लेकिन अगर आपका वह स्कील्प लगाना करते हैं फिर बचता है आपका roofing, roofing में जैसे tiles लगाना है, concrete भी छाना है, तो roofing का, हम लोग square meter में calculation किया थी है, tiles वोट जो लगाने होते हैं, square meter में, plastering, plastering का कार भी square meter में होता, इसका भी आपका, 10 mm to 12 mm इसका भी thickness fix होता 10 mm to 12 mm thickness इसकी भी fix होती है तो और इसलिए इसका plastering भी square meter में कि याथे लंबाय और चोड़ाई से thickness नहीं लिए जाती है painting भी square meter में pointing pointing भी pointing भी square meter में pointing के आप मतलभी है जैसे कहीं भी plaster टूड़ी आता है ठीक है तो वहाँ पर जो repairing काम होता है pointing का उसे बोलते है जहां पर slurry से बना करके उसका pointing कि आता है या फिर क्या करते हैं कि plaster की उपर देख़ों कि चिकना चिकना जो cement का गारा बना करके मातलभी से दोगा भी बोज़ते हैं वह pointing आपका square meter में भी होता है वाइट वासिंग पुट्टी वाइट वासिंग पुट्टी जो भी वर्क होगा square meter में होगा है distempering painting भी square meter में होगी flooring जो नीचे का floor बनता है वह भी आपका square meter में सब के calculations होती है ठीक है अब उसके बाद जो बचता है यह तो जंगलिया पर बिल्लिंग के वर्क होगा है ठीक है अब यहीं है जैसे highway का है highway में damer हो गया तो पर drum या पर टन में आता है और भी वारियस जो भी है उनका लगाता जैसे supply करने का जैसे हो गया supply of timber supply of brick glass supply of stone यह सब cubic meter में घंघन meter में quintal में यहीं सब होते हैं तो जनले जितने भी आपके work वले हैं नाथ हमने आपे बता दिया है उसके बाद deduction के लिए हमें डोर जैसे जो हम work करते हैं तो deduction करना होगा deduction करना होगा हमें तो deduction जो भी होगा किसका deduction किसका होता है door का होता है window का होता है third ventilation का होता है तो अब हमें इनका size जब मालू होगा तभी तो हम deduction करेंगे भई तो हम लोगे हैं पे डोर के साइज का हम लोग ये देख लेते हैं कि साइज के साइज के डोर होते हैं देखे 120 certainly by 210 centimeters 120 cm by 210 cm ठीक न? ये आपका हो गया जैसे आपका ये होता है कीई एक सोब्वी सेंटि मेंटर तो ऐसे के और ये एक दोसोथ दस सेंटिमेटर औहिसे है कि यह कर दोर वने है इसमें यह को किय Ensuite हीट जो होगिए 20 सेंटिमेटर और यह चौड़ाई जह होगी यह होगए तो यह आपका हो गया में इसके बाद डॉर के साइज यह पहला होगे दूसरा डॉर साइज हुए था है आपका 110 सेंटीमीटर बाई 200 सेंटीमीटर अब छोटा होता जा रहा देख 120 से 10 गड़ी और 210 से गड़ी तर्ड वह आता है 100 सेंटीमीटर बाई 190 सेंटीमीटर फिर उसके बार 75 सेंटीमीटर बाई 75 cm by 180 cm यह 5 दोर के साइज हैं बच्छे पांचों दोर के साइज में देखें यह लगभग आपका 120 cm by 210 cm यह आपका 342 चार फिट और 6 चार फिट चार फिट चार फिट का लगभग में आगा तो हमें फिट में यहां तना उगन ही करना है तो यह आया आपका बड़े डॉर के लिए उसके बाद उसे फित्वों चोटे ड poor के लिए फिर तो जैसा हमारा मेर्स तर्म दोर हो गया इतना रखेंगे पिर ग्रुम की डूर यह उतनाा रख्यंगे और यहां वेस्ट कोन दो गए कीचन सो गए के उनES साइज है इनको जितना है बच्चा हम बताते जाने सब नोट डाउन भी करते जाना आप लोगों को ठीक ना अब मैं बताता हूं साइज ना विंडो की बात करते हैं विंडो विंडो भी आपका देखिए सेकंड है नबबे सेंटिमीटर वाई एक सो बीस सेंटिमीटर यह लार्ज विंडो है यह स्माल विंडो है ठीक है तो यह दो साइज होगे विंडो के फिर आता है आपका वेंडिलेशन की बात करें तो वेंडिलेशन का भी देख लेते हैं जहां भी बच्चों नों समझ में है कमेंट बॉक्स में लिख दीजेगा वहां पर पूरा संधाया जाएगा वेंडिलेशन के लिए जो छोड़ा जाता है वो छोड़ा जाता है 120 cm by 60 cm सेकेंड है आपका 100 cm by 60 cm यह हाइट जो है 60 cm से ज़्यादा ने रखना है यह फिर 90 cm by 50 cm यह छोटा वाला हो गया यह 60 cm ज्यादा ने रखना है क्योंकि इसका फिर ज्यादा हाइट जाता है दिक्कात हो दिए यह चोड़ाई जो है दर्वाजे के लगविक बराबर रखते हैं नोट डाउन करके लिखते चाहिएगा सब चीज अधिकने शाफ और सिशी स्लैब थीकने साफ रसी स्लैब की थीकने रखनी चाहिए देखिए आपका साथ सेंटेमीटर से ले रखते हैं अब यह वर्क के लिए नुसार रहे हैं जैसे हमारे पास च्छत का स्लैब देखना है तो वह लगवग 12 सेंटेमीटर पड़ता है रूफ के लिए ठीक और संसेट के लिए छजा के लिए जब आता आती है तो यह लगभग आपका आता है 6 cm से 7.5 cm ठीक है और यह लगभग यह हैं आपका 12 cm से ले करके वर्क के अनुसार इसका चेंज होता रहता है ठीक है यह देखिए ठेकने सा पार्ची सिसलब 7.5 cm रूफ के लिए 12 cm छजा के लिए 6 cm से 7.5 cm रखते हैं अब देखिए ठीकने साब DPC में देखिए 2 cm से ले करके 4 cm तक रखते हैं फिर आती यह बाद ठीकने साब प्लास्टर प्लास्टर के थिक्रेंट भी हम ने बताया भी आपको 10 mm to 15 mm जनरली हम लोग वाल जब प्लास्टरिंग करते हैं वाल के लिए तो 12 mm रखते हैं ठीक है वाल के लिए 12 mm रखते हैं लोग अब एक चीज आती है हाईटा प्लीन्थ ग्राउन्थ लेवल से जो प्लीन्थ लेवल होता है वो हाईट जो प्लीन्थ हाईट कर लाती है जैसे आपका होगे ग्राउन्थ लेवल यहाँ से आपका फाउंडेशन यह प्लीन्थ पड़ा हुआ है यहाँ पे तो इस height को क्या बोलते हैं हम लोग, plinth height, plinth height, ठीक, तो plinth height जो रखी जाती है, वो 30 cm से ले करके, 30 cm से ले करके, 75 cm तक रखी जाती है, 30 cm से ले करके, 75 cm तक हम plinth height दे सकते हैं, अब उसके बाद, हमारे पास आता है, height of building, building की height कितनी देते हैं, यानि plinth के उपर, जो 6 तक का level होता है, वो building height का लाती है, building height देते हैं हम लोग, 2.80 meter से ले करके, 4.20 meter तक, आनि 9 feet से ले करके, 9 feet से ले करके, 14 feet तक, ठीक, यह सब standard है, इसमें यह देखना है कि हमें क्या requirement कितनी आ रही है, तो देखिए हम लोग जो रखते हैं generally, mean height 3.3 meter, यह normal building के लिए, normal building बोले तो residential, residential, residential building के लिए, हम लोग 3.3 meter, यह कितना आ जाता है, यह 11 feet आ जाता है, तो इतना हम लोग रखते हैं normal building के लिए, otherwise variation जो होता है, 2.80 meter से 4.20 meter तक ही होती है, उसके बाद आता है, हमें room size कितना रखना है, size of room, जो room के size होते हैं, देखिए, 3 meter by 3.6 meter, 3.6 meter by 3.6 meter, 3.6 meter by 4.2 meter, 3.6 meter by 4.8 meter, यह आपके normal size है, बाकी variation तो करता है, अपने आप होता है, जाता है standard size है, कि ही room के size होने चाहिए, अब next आती है, stair, stair, stair में देखिए, तिन चार्टर मुझें थोड़ा सा, देखिए, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ठिक, तो जो यह चीज़ होती है, इसको बोलते हैं हम लोग trade, इसको बोलते हैं हम लोग trade, यह जो height है, यह height पो हम लोग क्या बोलते हैं, Rs. ठीक है, यह उटाई है, इसको बोलते हैं rise, और यह जो चोड़ाई है, इसपे लगते हम लोग trade, तो जो राइज है रखते हैं हम लोग राइज 15 सिंटीमीटर से लेकर के वो 18 सिंटीमीटर तर रखा जाता है और जो ट्रेड है जो ट्रेड है वो रखा जाता है जो ट्रेड है वो रखा जाता है आपका 18 सिंटीमीटर से 30 सिंटीमीटर अठाई सिंटीमीटर से 30 सिंटीमीटर तर इसका ट्रेड रखा जाता है इतनी बाते हुई इसमें अधिक से स्टेंडर्ड साइज यह आपका एक्चूल जो साइज होती है एक एक्चूल साइज होती है यह आपका एक्चूल साइज होती है हीब्रीक होती है वह यह आपकही यह आपकहज होता है जह आपके कमपनी के नम आता है 10 100 पिर्सन होता है त्यार पर्रहार नाइन यह वाला भी पौरृष्ण आपका 9 सेंटेमीटर और यह बर्लक्लत पिर्षन है यह 9 Gen. समय messageultur यह आपका मॉर्बॉर लेकश hedgeрь का क्या डीमेनशन आज जो फ्रॉच का साइज होता है जो छोड़ा जाता है इसे लग बहुंब आपका चलढ milli यह कि यह होता है छे सेंटीमीटर और इधर से होता है फोर सेंटीमीटर आनि जो फ्रॉक का साइज होता है ठीक जिसमें कमपनी के नेम लिखे जाते हैं वो छे सेंटीमीटर बाई फोर सेंटीमीटर में लिखे जाते हैं आपके इतने हो गए इसमें अब क्या होता है लेकिन ये तो हमारा हो गया स्टेंडर्ड साइज लेकिन जो हमारा यूपी में जो हमारे पास ब्रीक आती है ठीक इनका कुछ साइज देखे क्या होता है ये होता है इनका साइज 22.9 cm by 11.2 cm by 7.0 cm मतलब यह आपका length हो गया यह आपके width हो गई यह आपके height 22.9 लगभग 23 cm 11.2 cm 7 cm यह तिने लगभग में आपके आती है इनका variation भी होता है इसा नहीं है कि जरी इदम actual ही होती है 30 cm 11.4 cm ठीक यह आपका 7.6 cm 7.5 cm यह variation होते रहते हैं by company to company और company का अलग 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 रहता है ठीक है तो brick जोडने के लिए हम लोग किस क्या चीज़ा यूज करते हैं brick joint के लिए mortar का यूज ही आता है mortar जो बनता है आपका cement and sand क्या हम लोग water के साथ cement sand water का गोल बनाते हैं गोलने मोटर बनता है जिसके साथ brick के जोइनिंग करते हैं ठीक है तो जितने हमें बताने था भी है unit plus इनके traditional size ठीक है brick size यह हमने आज यह discuss किया एक वीडियो में आग बार फिर से इसको आपर देख लीजिए इनको अपने fair में अपने notes में इसको बना लीजिए इनके questions पेपर में आते भी हैं और इनका unit भी पूछा जाता है plus इनका भी calculation करने में हमें इनकी मदद मिलेगी जुरूत पड़ेगी यह हो गया इनका हो गया फिर से बाद यहां आपका डिडक्शन डोर विंडो वेंटिलेशन के फिर ठीकनेस बता दिया गया एर्चिसी स्लेट का फिर है डीपीसी थीखनेस प्लास्टर हाइट प्लींथ हाइट बिल्दिंग साइज अफ रूम् फिर स्टेंडेड ब्रिक्स पीड में बताया गया बटाया चैलना होता है और प्रियल साइस जो होती है अमरे डिस्कस किया हे अब हो गहाँ अब हम लोग ठोड़े से DR यह भी पोर्सन थोड़ा सबस्ता है उसको अगले वीडियो में डिसकस करने के बाद फिर हम लोग डारेट क्वेशन पर पहुचेंगे तब तक के लिए बच्चे इतने जो हैं इतना क्लास अटेंड करिए अपना नोट्स बनाईए और कुछ बुक्स से भी पढ़िए और घर रहिए सुच्चित रहिए यह मेरी आप लोगों से निवेदन है धन्यवाद